30 साल के बाद आखिरकार फैसला आ ही गया और बाइज्जत बरी हो गया 1993 का सिलसिलेवार बम विस्फोट मामले का मुख्य आरोपी Abdul Karim Tunda. नमस्कार, मैं हूं नकुल और पत्रिका डिजिटल में लेकर आया हूं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर। अजमेर की आतंकी और विघटनकारी गतिविधि अधिनियम अदालत यानी टाडा ने आज से करीब 30 साल पहले 1993 में हुए सिलसिलेवार बम विस्फोट मामले के मुख्य आरोपी Abdul Karim Tunda को बरी कर दिया है। खास बात यह है कि 30 साल के लंबे वक्त के बाद सुनाए गए फैसले में कोर्ट ने टुंडा को सभी आरोपों से बरी कर दिया है, जबकि टुंडा के बाकी के दो साथी इरफान और हमीमुद्दीन को दोषी करार देकर उम्र कैद की सजा बरकरार रखी है। कोर्ट ने टुंडा को बरी करने के फैसले पर ताजा अपडेट यह आया है कि केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई ने टुंडा को बरी किए जाने के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देने का मन बनाया है। वैसे इस बहुचर्चित मामले को मुड़कर अगर देखें तो यह मामला शुरू हुआ था 6 दिसंबर 1993 से, जब कानपुर, हैदराबाद, सूरत, लखनऊ और मुंबई की ट्रेनों में सीरियल बम ब्लास्ट ने पूरे हिंदुस्तान को दहला दिया था। इस मामले में कई सारी गिरफ्तारियां हुई थी और 28 फरवरी 2004 को अजमेर की TADA Court ने इसमें Abdul Karim Tunda, इरफान और हमीमुद्दीन समेत कुल 16 अभियुक्तों को उम्र कैद की सजा सुनाई थी। टुंडा पर आरोप था कि उस बम धमाके की ट्रेनिंग पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई ने दी थी। ट्रेनिंग के बाद वो आतंकी संगठन लश्कर के संपर्क में आया था। टुंडा पर 1996 में दिल्ली पुलिस मुख्यालय के सामने बम धमाका करने का भी आरोप है। वैसे इसी मामले में सुप्रीम कोर्ट ने 4 आरोपियों को बरी कर दिया था, जबकि बाकी के आरोपियों की सजा बरकरार रखी थी। ये सभी आरोपी फिलहाल जयपुर जेल में बंद हैं। बहरहाल अब देखना तो यह होगा कि सीबीआई को इस केस में सुप्रीम कोर्ट क्या राहत दे पाता है। लेकिन इसमें बड़ी बात यह भी सामने आई कि 30 साल के बाद जो पेशी के लिए Abdul Karim Tunda आज ajmer court पहुंचा तो उसकी हालत देखने लायक थी। वो व्हील चेयर पर पहुंचा था कोर्ट में और उसे देखकर हर कोई हैरान रह गया। यानी कि 30 साल पहले का Abdul Karim Tunda और 30 साल के बाद का Abdul Karim Tunda, दोनों की तस्वीर बिल्कुल जुदा जुदा थी। अब देखना यह होगा कि यह बहुचर्चित मामला अब आगे किस तरह से बढ़ता है। फिलहाल इस बड़ी खबर पर अपडेटेड जानकारी के साथ इस खास पेशकश में इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।